नमस्कार, InsiderLive में आपका स्वागत है। मेरा नाम है काजल तिवारी। anant ambani की शादी में निमंत्रण मिलने के बावजूद भी नहीं गए केंद्रीय मंत्री jitan ram manjhi. उन्होंने बताया कि उस शादी में लोग जिस तरीके से फूहड़ पोशाक पहनकर आए, उसमें परिवार के साथ जाना मुनासिब नहीं समझा। दरअसल जब केंद्रीय मंत्री jitan ram manjhi से जहानाबाद में पत्रकारों ने सवाल किया कि आप मुकेश अंबानी के बेटे की शादी में क्यों नहीं गए, क्या आपको निमंत्रण मिला था या फिर निमंत्रण ही नहीं मिला, इस पर जवाब देते हुए केंद्रीय मंत्री jitan ram manjhi ने कहा कि अंबानी के बेटे की शादी में शामिल होने के लिए हमें निमंत्रण मिला था, लेकिन लोग फूहड़ कपड़े पहनकर आए थे। जिस तरीके का प्रदर्शन शादी में हुआ, जो माहौल देखने को मिला, उस माहौल में हम अपने परिवार के साथ नहीं जा सकते थे। हमने न्योता जरूर भिजवा दिया। केंद्रीय मंत्री jitan ram manjhi ने मुकेश अंबानी के बेटे anant ambani की शादी को लेकर एक विवादित बात कही है। उन्होंने कहा है कि उनकी शादी में फूहड़ किस्म के कपड़े पहनकर लोग जा रहे थे। वहां जो लोग आए थे उनके सारे अंग दिखाई दे रहे थे। जिस तरह से उन्होंने कपड़े पहने थे उसे हम लोग फूहड़ कह सकते हैं। जिस तरीके का प्रदर्शन शादी में हुआ, जो माहौल देखने को मिला, उस माहौल में हम अपने परिवार के साथ नहीं जा सकते थे। वहाँ का जो कलर, वहाँ का जो माहौल था, उस माहौल और संस्कार संस्कृति में हमारे परिवार नहीं डाल पाते। jitan ram manjhi ने अपने मन की बात कहते हुए ये भी कहा कि जिस तरह से प्रदर्शन anant ambani की शादी में किया जा रहा था, वो अमीरी का ऐसा प्रदर्शन था जिसमें एडजस्ट नहीं कर पाती। उन्होंने कहा कि इसलिए वो anant ambani की शादी में शामिल नहीं हुए। केंद्रीय मंत्री ने कहा, मुझे न्योता आया था, इसके लिए हमने अलग से शुभकामना भिजवा दी। हम गरीब परिवार से आते हैं और गरीबी अमीरी का अंतर दिखाई देता। ऐसे माहौल में हम अपने परिवार के साथ नहीं जा सकते थे, इसलिए मुकेश अंबानी के बेटे की शादी में नहीं गए, लेकिन शुभकामना भेजने का काम किया है। बहरहाल आपका इस खबर को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।